दोस्तों नमस्कार, मैं हूं दीपक हिमांशु और आप देख रहे हैं Teaching Wallah. दोस्तों bihar shikshak bharti TRE 3.0 के पेपर लीक के मामले में एक बहुत बड़ी अपडेट आई है और इससे आप सभी लोगों की जो भी क्वेरी है वो भी रिजॉल्व हो जाएगी और यहाँ पर एक नया मौका भी आपको मिला है। आप जानते हैं कि जो आने वाला एग्जाम था 9, 10 और 11, 12 का, उसको भी फिलहाल के लिए स्थगित कर दिया गया है ताकि अब बढ़िया से जांच हो और उस पर फिर से जो है फाइनल जब दोबारा एग्जाम हो तो वो बहुत अच्छे से एग्जाम हो, बिना किसी जो है पेपर लीक के या बिना किसी भी प्लस माइनस के वो अच्छे से एग्जाम हो। इसको निश्चित करने के लिए यहाँ पर एक बहुत जबरदस्त एक्शन लिया है eou ने। eou ने टोल फ्री नंबर जारी किया है। अब यहाँ पर क्या है कि इसमें अगर आपके पास कोई भी इसको इससे रिलेटेड इंफॉर्मेशन है या कोई भी बात आप कहना चाहते हैं, कुछ भी बात अगर आप पहुंचाना चाहते हैं तो आप इस टोल फ्री नंबर के थ्रू या ईमेल आईडी भी दिया हुआ है, इसके थ्रू आप पहुंचा सकते हैं। तो देख लीजिए कितनी अच्छी जबरदस्त बात है। बेसिकली बीपीएससी कार्यालय के आधा दर्जन पदाधिकारी और कर्मियों के भी नाम इसमें हैं, तो इसलिए अब eou किसी पे भरोसा नहीं कर रहा है और अपने लेवल पर जितने भी पब्लिक हैं सबको ये मौका दे रहा है कि आप किसी के प्रति भी कुछ भी आपका मन में बात हो तो आप जाके कह सकते हैं, है ना। पेपर लीक में मिली भगत की आशंका है। आधा दर्जन मतलब 6 से 7 लोग, आप समझ रहे हैं ना, लोग बीपीएससी के अंदर के हैं जो इसमें मिले हुए हैं, है ना। और इससे पूछताछ अब की जा रही है और 48 घंटे की रिमांड पर लिए गए मामले में 3 अभियुक्त को भी उन्होंने पूछताछ शुरू की है। प्रिंटिंग प्रेस की जानकारी कैसे मिलने के सवाल पर अभियुक्त ने बीपीएससी के 5 से 6 पदाधिकारी व कर्मियों की मदद मिलने की बात कही। अब देखिए ये टोल फ्री नंबर मैं आपको स्क्रीन में थोड़ा सा जूम करके दिखा देता हूं। तो ये जो है टोल फ्री नंबर है zero six one two double two one six two three six और ईमेल आईडी जारी किया गया है cyber cell dash B at the rate N I C dot in. तो इसको सार्वजनिक करते हुए लोगों से इससे जुड़ी सूचनाएं शेयर करने की अपील की है। मतलब इससे जुड़ी हुई कोई भी अगर आपके मन में कोई बात है या आपके पास कोई जानकारी है या कुछ भी किसी ने देखा हो या कुछ भी आपके सेंटर पे कुछ आपको एबनॉर्मल लगा तो आप इस नंबर पे बता सकते हैं, ठीक है। और बाकी तो आप ये बात जान ही रहे हैं कि जो परीक्षा है 5 तारीख की वो भी यहाँ पर जो है अब स्थगित कर दी है और अब ये फैसला लिया गया है। अब देखते हैं वो परीक्षा कब होता है। उम्मीद जताई जा रही है कि अब इलेक्शन के बाद ही होगा, क्योंकि अब ये जो प्रोसेस है ये अभी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो अब देखिए यूपी के कई शहरों से भी तार इसके जुड़े हैं। झारखंड का तो आपको पता था ही, यूपी में भी इलाहाबाद, वाराणसी और लखनऊ से आ, कई लोगों से बात की जा रही है। और इस आ, मतलब ये जो उत्तर प्रदेश में भी कई जगह से इसके तार जुड़े हुए हैं, ऐसा यहाँ पर कहा जा रहा है। तो दोस्तों अब आप लोग अगर चाहते हैं, जैसे आपके मन में कोई भी क्वेरी, जैसे बहुत कैंडिडेट बोल रहे थे कि हालांकि वो बहुत रिलेवेंट नहीं है, लेकिन जैसे कि टीआरई 2 और टीआरई 1 में भी जो है आप लोगों की के मन में कहीं ना कहीं आशंका है कि और जो कि कहीं ना कहीं लगता है कई बार कट ऑफ इतना ऊपर जाता है तो बहुत कई बार कंफ्यूजन भी होती है। तो अगर आपके मन में किसी भी प्रकार की क्वेश्चन है तो आप इस टोल फ्री नंबर पर कर सकते हैं। हालांकि ये खास करके टीआरई 3 के लिए बनाया गया है, तो अगर आप टीआरई 3 से रिलेटेड कुछ भी आपको इन्फॉर्मेशन है या कुछ भी बात है जिससे कि आप अपनी बात रख सके और जिससे कि eou को हेल्प मिले कि ये निष्पक्ष तरीके से उसको कराने में, तो वो जरूर आप लोग यहाँ पर करिए। हम लोग भी eou को जो भी एविडेंसेस हमारे पास हैं या जो भी चीज हम लोग चाहते हैं कि निष्पक्ष रूप से होने में हम लोग जो योगदान दे सकते हैं, हम लोग भी और स्पेशली मैं भी इस चीज में जरूर कोशिश कर रहा हूं कि जितना ज्यादा से ज्यादा चीजों की क्लैरिटी में हेल्प कर सकूं। तो आप लोग भी इसको कर सकते हैं और ये बहुत एक बड़ा मौका मिला है एक तरह से कहिए कि पब्लिक को इस तरह से करने का, क्योंकि अब तो बीपीएससी पे भी भरोसा नहीं है क्योंकि उसके भी कर्मचारी उसमें शामिल हैं। तो अब इसमें एक मतलब ये एक अच्छा स्टेप है और इसके आगे अब क्या होता है वो देखना होगा। और ये पूरा जब क्लियर हो जाएगा, अब आप देखिएगा बहुत सारे लोगों का नाम आएगा और ये पूरी क्लैरिटी होगी, उसके बाद जाके अब फिर से एग्जाम होगा और वही अच्छी बात भी है। ठीक है दोस्तों, थैंक यू वेरी मच आप सभी लोगों को, बाय बाय, जय हिंद।